Hey guys, welcome back in new video. Guys कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ।
तो आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वही जो POC-2nd जो कि 3rd semester में है organic chemistry, उसको हम देख रहे थे। और इसके देखिए लास्ट यूनिट चल रही थी और ये जो है लास्ट ही वीडियो होगी इस सब्जेक्ट की। और इसमें जो बचा हुआ है जो आज हम देखने वाले हैं देखिए वो है coulson and moffitt's modification and इसके अलावा है Sachse mohr's theory। तो ये जो है इसमें Sachse mohr theory काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ, आपको आइडिया लग जाएगा क्वेश्चन कैसे आता है। तो यहाँ पे देखोगे देखिए एक बार आया हुआ है explain Sachse mohr theory of stability of cycloalkane and give reaction of cyclopropane and cyclobutane. ठीक है, एक बार यहाँ पे आया है write and note on theory of strain less ring. देखिए जो Sachse mohr theory है ना उसी को हम strain less ring theory भी बोलते हैं। तो यहाँ पे 10 मार्क्स में क्वेश्चन आया है। बाई चांस अगर ये क्वेश्चन नहीं आता है तो आता है वेयर्स की स्ट्रेन स्ट्रेन थ्योरी जो हम लास्ट वीडियो में देख ही चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। एंड इसमें जो वीडियो में कवर होगा एक चीज़ और कवर होगी वो है Banana bonding. क्या है Banana bonding, ये 2 मार्क्स में आ जाता है। तो आई होप आपको आइडिया लग ही गया होगा। देखिए बाकी जो नोट्स हैं शुरू से लेकर लास्ट तक सारे वो आपको Pharmacy wala ऐप पे मिलेंगे एंड मैं उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड जो सारी वीडियोज़ हैं वो शुरू से लेकर लास्ट तक ही देखना, आपको तभी बेटर समझ में आएगा। उस प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो बात करते हैं देखिए coulson and moffitt's modification। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करूंगा कि आप इससे पहले जो वीडियो है यानी कि जो बेयर्स की स्ट्रेन थ्योरी है उसको आप देख लीजिए। देखिए ये जो थ्योरी है दोनों coulson and Moffitt modification and जो आपका Sachse mohr theory है, वो जो कमी रह गई थी ना वेयर्स की स्ट्रेन थ्योरी में, ये उन्हीं को ठीक करने की कोशिश करती हैं और ठीक भी करती हैं। कहने का मतलब है कि आपको वेयर्स की स्ट्रेन थ्योरी आनी चाहिए। अगर आप पर नहीं आती है तो वीडियो को इसको यहीं रोक दो और उस वीडियो को जा करके देख लो। ठीक है, तो बात करते हैं देखिए coulson एंड मॉफिट, ये दो साइंटिस्ट के नेम है और उन्होंने मॉडिफिकेशन किया था किसमें, बेयर्स की स्ट्रेन थ्योरी में। देखिए मॉडिफिकेशन का मतलब ये नहीं होता कि उन्होंने इस मतलब इन्होंने उसकी थ्योरी को बिल्कुल ही गलत कह दिया, उन्होंने कुछ हद तक सही माना और कहा कि थोड़ा सा मॉडिफाई करो। तो क्या मॉडिफिकेशन किया वही हम समझने वाले हैं। तो एक्चुअली में यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता है लॉन्ग में, लेकिन 2 मार्क्स में आता है और ये वीडियो लेंथी हो सकती है बिकॉज हम दोनों को कवर करने वाले हैं, आप लास्ट तक देखते रहना। तो सबसे पहले क्या लिखना है कि this concept was given by Charles Coulson and Moffitt scientist on the stability of cycloalkane. वही जो है हमारे Syllabus में यहाँ पे दे ही रखा है, यानी कि स्टेबिलिटीज, यानी कि ये जो तीन थ्योरी हैं स्टेबिलिटीज को ही बताती हैं कि कौन सा Cycloalkane सबसे स्टेबल है और कौन सा कम स्टेबल है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है this theory also known as bent bond और बनाना बॉन्ड थ्योरी, ये इस नेम से भी आ सकता है। देखिए आया था ना अभी टू मार्क्स में कि व्हाट इज Banana bonding, तो मैं अभी आगे बताऊंगा। तो वेंट बॉन्ड कहने का मतलब है, यानी कि वेंट का मतलब होता है मुड़ जाना। जैसे कि सपोज अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरी नेक बैंड है, ठीक है, ये अभी मैं इसको स्ट्रेट कर देता हूँ इस तरीके से, और ये इस तरीके से होगी, इसको हम बोलेंगे बैंड है। जब भी तो मैं इसको बोल रहा हूँ नेक बैंड, यानी कि गर्दन में मुड़ जाने वाली। तो ये जो है इसमें जो बॉन्ड है ना वो मुड़ जाएंगे, अभी मैं आपको बताऊंगा, और वो जो है बनाना की तरह नजर आएंगे, इसी वजह से इसको हम बनाना बॉन्डिंग भी बोलते हैं। So it explain why cyclopropane is less stable cycloalkane. ये एक्सप्लेन करती है थ्योरी की आखिर क्यों सबसे कम स्टेबल होता है साइक्लोप्रोपेन। तो समझते हैं, देखिए यहाँ पे जो ये रेड कलर में हाईलाइटेड है, ये पिंक में, यही इंपॉर्टेंट है इसमें। देखिए in cyclopropane the carbon carbon bond are weaker than normal sigma carbon carbon bond. देखिए मैंने एक लाइन बोली इन साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोप्रोपेन को हम ड्रॉ कर लेते हैं, एक मिनट, साइक्लोप्रोपेन को हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ये आपका साइक्लोप्रोपेन ही तो होता है, C H two, C H two and C H two. तो इतनी बात है, in cyclopropane the carbon carbon bonds are weaker. ये जो कार्बन कार्बन के जो बॉन्ड होते हैं ये कमजोर होते हैं, वीक होते हैं, than normal sigma carbon carbon bond. Normal sigma carbon carbon bond कैसे होते हैं, जैसे C H three, C H two, C H three. तो ये जो कार्बन कार्बन के बीच में ये बॉन्ड है ना, ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं इन कंपेरिजन टू साइक्लोप्रोपेन के बीच में जो कार्बन कार्बन में बॉन्ड है, ठीक है। तो ये क्यों होते हैं, लिखा हुआ है ड्यू टू साइक्लिक स्ट्रक्चर। ये साइक्लिक स्ट्रक्चर होने की वजह से थोड़े कमजोर हो जाते हैं, उसका रीजन भी अभी हम आगे समझेंगे। And these bond bend together and have less overlapping than sigma bond. देखिए आपने मोलिकुलर थ्योरी पढ़ी होगी ऑर्बिटल वाली, कि जैसे कि ये जो हमारे कार्बन कार्बन है, अगर हम इनकी थोड़ी देखिए कार्बन के बारे में पढ़ें, मतलब इनकी ओवरलैपिंग स्ट्रक्चर के बारे में, तो ये हमारा कोवेलेंट बॉन्ड है। तो यहाँ पे जो ओवरलैपिंग होती है वो कुछ इस तरीके से होती है, जैसे कि ये इस तरीके से एंड यहाँ से इस तरीके से। तो ये जो है ओवरलैपिंग हो रखी है और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, इसको हम कोवेलेंट बॉन्ड सॉरी या दूसरा नेम सिंपली बोले तो सिग्मा बॉन्ड बोलते हैं, है ना, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। लेकिन इन्होंने क्या बोला कि ये जो हमारे साइक्लोप्रोपेन है, साइक्लोपेंटेन है, हेक्सेन है, मतलब जो भी ये हमारे Cycloalkanes जो होते हैं, तो इसमें जो ये बॉन्डिंग है ना, या बोले तो ओवरलैपिंग जो है वो डायरेक्टली इस तरीके से नहीं होती, बल्कि जैसे कि होनी चाहिए बिल्कुल सीधी, लेकिन यहाँ पे जो ओवरलैपिंग है थोड़ी टेढ़ी होकर के, बोले तो बेंड होकर के इस तरीके से होती है। बोले तो यहाँ पे जो ओवरलैपिंग होगी वो कुछ इस तरीके से होगी, जैसे कि मैं आपको बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। मतलब इसका जो बीच का हिस्सा है वो यहाँ पे होना चाहिए था, लेकिन ये थोड़ा बाहर निकल जाता है और इसको ही हम बोलते हैं बैंड हो जाना या बोले तो बॉन्ड का मुड़ जाना। तो ये आपको नजर आ रहा होगा एक केले के आकार जैसे यहाँ पे संरचना, एक आकार यहाँ पे बनता है और इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, Banana bonding, और इसको हम वेंट बॉन्ड भी बोलते हैं। तो उन्होंने सिंपली जो दोनों साइंटिस्ट थे हमारे coulson एंड Moffitt's ने एक बात बोली कि जो हमारे नॉर्मल एल्केन होते हैं ना, एग्जांपल जैसे कि हमारे यहाँ प्रोपेन है, उनके बीच में जो कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड होता है ना वो सिग्मा बॉन्ड होता है जो कि काफ़ी स्ट्रांग होता है। और ये जो है जो हमारे साइक्लोप्रोपेन है इनके बीच में जो बॉन्ड होता है वो सिग्मा बॉन्ड नहीं है बल्कि वो बनाना बॉन्ड है, वो उनसे कमज़ोर होता है। और इसी वजह से क्योंकि ये वीक होता है तो ये जल्दी से टूट जाता है और ये जो है रिंग ओपनिंग रिएक्शन देता है, रिंग ओपनिंग रिएक्शन देता है जो हम पढ़ ही चुके हैं। समझ आई बात? तो वही यहाँ पे लिख रखा है कि they looks like banana and that's why this theory known as banana bond theory. ठीक है, क्लियर हुआ? अगर नहीं भी समझ आए तो आप कमेंट में मेरे को बता सकते हैं। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे दिखा दी। देखिए प्रोपेन यानी कि C H two, C H three, C H three, तो यहाँ पे ये जो बॉन्ड है, सॉरी जो ओवरलैपिंग हो रही है एकदम सीधी सीधी हो रही है, कहीं भी कुछ टेढ़ा मेढ़ा इसमें है नहीं। और इन दोनों के बीच में जो कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्डिंग है वो सॉरी एंगल है वो वही है जो होना चाहिए आइडियल, बिल्कुल 109.28 मिनट। ये हम किसकी बात कर रहे हैं, नॉर्मल एल्केन की बात कर रहे हैं। वहीं Cycloalkane की बात करें, एग्जाम्पल इसके साइक्लोप्रोपेन की बात करें, तो इसके बीच में जो है ये जो बॉन्ड है वो एक्चुअली में होने चाहिए थे इस तरीके से सीधे एकदम यहाँ पे ओवरलैपिंग, लेकिन ये थोड़े मुड़ करके आगे को इस तरीके से गोल से हो जाते हैं, बोले तो बैंड हो जाते हैं। और इसी वजह से ये जो बॉन्ड है हमारे बनाना बॉन्ड कहलाते हैं, है ना। और ये थोड़े कमज़ोर होते हैं, वीक होते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ और समझ आएगी, मैं भी आपको बोलूँगा, थोड़ा मैं आगे पहले पढ़ के बता दूँ। लिखा है कि दिस थ्योरी टेल्स दैट, ये थ्योरी बताती है कि banana bonds have less overlapping than overlapping, so they are weaker than sigma bond but stronger than pi bond. यहाँ पे जो ओवरलैपिंग हो रही है ना, देखिए इसके बीच में जो ओवरलैपिंग हो रही है और इन दोनों के बीच में जो ओवरलैपिंग हो रही है वो यहाँ ज़्यादा है और यहाँ पे थोड़ी कम है, और इसी वजह से ये थोड़े कमज़ोर होते हैं। ये सिग्मा बॉन्ड से तो कमज़ोर होते हैं लेकिन पाई बॉन्ड से काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि लास्ट में यहाँ पे दिखा रखा है मैंने, ये देखिए कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड यहाँ पे नजर आ रहे हैं, जो सीधे एंड टू एंड ओवरलैपिंग हो रही है एकदम मजबूत तरीके से, तो ये आपकी सिग्मा बॉन्डिंग है, बोले तो ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है यहाँ पे। और यहाँ पे ये जो थोड़े मुड़ जाते हैं बाहर होकर ये ओवरलैप करते हैं, इसको हम बनाना बॉन्ड बोलते हैं। और जो side to side overlapping overlapping होती है आप पढ़ ही चुके हैं, इसको हम पाई बॉन्ड बोलते हैं। तो यहाँ पे ये ऑर्डर दिखा रखा है, देखिए सबसे स्ट्रॉन्ग ये है, उसके बाद बीच में आता है बनाना बॉन्ड एंड सबसे वीक होता है पाई बॉन्ड।
ठीक है, अभी मैं आगे और डिस्कस करूंगा इसके बारे में। ठीक है, तो इतनी बात आपको समझ आ गई। एंड यहाँ से जो चीज़ एक हाईलाइटेड है जो हमने पढ़ा ही था कि देखिए coulson एंड मॉफिट्स का तो मॉडिफिकेशन था कि आखिर उसने जो बेयर्स की स्ट्रेंथ थ्योरी थी उसमें क्या कमी बताई है, बोले तो क्या चीज़ मॉडिफाई करी, तो उसने क्या मॉडिफाई किया यहाँ पे वो लिख रखा है। देखिए this theory also do some modification in Baeyer's strain theory. According to Baeyer's theory bond angle in cyclopropane was 60 degree. जो हमने थ्योरी पढ़ी थी, अ, किसकी, बेयर्स की, तो जो साइक्लोप्रोपेन जो होता था तो उसके बीच में जो बॉन्ड एंगल था वो कितना होता था, वो 60 होता था। ये हमने बिल्कुल अच्छी तरीके से पढ़ा था, यहाँ भी 60, यहाँ भी 60। लेकिन इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है, जैसे कि मैंने यहाँ दिखा रखा है, देखिए ये आप ब्लू पे फोकस करना पहले, यहाँ पे ये जो ब्लू के बीच में जो बॉन्ड मैंने दिखा रखा है वो 60 दिखा रखा है, लिख रखा है अकॉर्डिंग टू बेयर। बट इस थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो बॉन्ड है वो बनाना बॉन्ड बनते हैं, वो थोड़े बाहर को निकलते हैं, तो उसका जो बीच है वो यहाँ से निकलता है ना। तो यहाँ से जब हम इसका बॉन्ड नापते हैं तो वो बैठता है 104 डिग्री, मतलब बॉन्ड यहाँ पे थोड़ा बढ़ जाता है इस थ्योरी के अकॉर्डिंग। और ये थ्योरी कहती है कि जो साइक्लोप्रोपेन है उसके बीच में जो बॉन्ड है वो 104 डिग्री होता है। ये इन दोनों में डिफरेंस है। या बोले तो इन्होंने इसी को मॉडिफाई किया कि भाई बेयर यहाँ पे 60 डिग्री नहीं होकर के 104 डिग्री एंगल होता है। तो मैंने वही लिख रखा है, but according to coulson and Moffitt's modification bond angle is in cyclopropane is about 104 degree due to banana bonding. Banana bonding की वजह से ये होता है। Banana bonding तो आपको क्लियर हो ही गया होगा ना, जो 2 मार्क्स में पूछा था। Mean only 5 degree point two eight minutes less than one zero point two eight minute. जो हमारा स्टैंडर्ड जो होता था, आइडियल जो होता था, उससे केवल 5 डिग्री ही तो कम रह जाता है। तो एक चीज़ यहाँ पे हमको समझ आई, जो हमने बेयर्स की थ्योरी पढ़ी थी ना, उसमें अगर हम साइक्लोप्रोपेन की स्टेबिलिटी के बारे में पढ़ रहे थे कि वो सबसे अनस्टेबल क्यों है, तो एक ही रीजन था कि वहाँ पे Angle strain सबसे ज़्यादा उसी का था, Angle strain. लेकिन coulson एंड moffitt's modification में क्या हुआ, दो साइंटिस्ट है, उन्होंने बोला कि भाई वहाँ पे Angle strain तो, Angle strain तो है, हम तुम्हारी बात से बिल्कुल सहमत हैं, लेकिन उसमें थोड़ा और मॉडिफिकेशन करो। एक और पॉइंट है, केवल Angle strain ही रेस्पॉन्सिबल नहीं है कि हमारा साइक्लोप्रोपेन सबसे अनस्टेबल है। दूसरा रीज़न ये भी है कि वहाँ पे Banana bonding होती है, बोले तो उनके जो बॉन्ड होते हैं वो थोड़े वीक होते हैं, ये ईजिली ब्रेक हो जाते हैं। तो आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो ही गया होगा। मैंने एक चीज़ यहाँ पे लिख रखी है, देखिए high overlapping equals to strong bonding. Overlapping का मतलब है पकड़ना। सपोज करिए जैसे कि मैं अपने हाथों को इस तरीके से ओवरलैप करता हूँ, इस तरीके से ओवरलैप करता हूँ, एक ओवरलैपिंग ये है, एक मैं यहाँ से पकड़ लेता हूँ, मतलब दोनों तरफ से। तो अब सबसे मजबूत कौन सी जो फिलहाल मैंने पकड़ रखा है, ये थोड़ी कमज़ोर है, जल्दी छूट जाएगा, यहाँ से मजबूत रहेगा। मतलब जितनी ज़्यादा ओवरलैपिंग उतना ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, जितने मजबूत यहाँ दूर से हम पकड़ेंगे, जितने और ज़्यादा पकड़ेंगे उतना ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा, है ना। और जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा स्टेबिलिटी उतनी ही ज़्यादा हाई होगी, है ना। जब बॉन्ड टूटेंगे नहीं तो स्टेबल तो कंपाउंड ईजिली रह ही जाएगा। तो सिंपली वही यहाँ दिखा रखा है कि देखिए सिग्मा बॉन्ड सबसे स्टेबल होते हैं, सबसे स्ट्रॉन्ग होते हैं। Banana bonding जो कि हमारे Cycloalkane में होते हैं वो ईजिली टूट जाते हैं और ये थोड़े वीक होते हैं, और सबसे वीक होते हैं इनमें पाई बॉन्ड। तो I hope ये जो coulson and moffitt's modification है आपको समझ आ गया होगा कि क्या-क्या चीज़ उन्होंने मॉडिफाई करी। अब हम नेक्स्ट और बात करते हैं, जस्ट लास्ट ही टॉपिक चल रहा है हमारा Sachse mohr theory, जिसको हम strain less ring theory भी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए वही लिख रखा है, ये भी बेयर्स की थ्योरी को बिल्कुल इन्होंने तो गलत ही बता दिया कि भाई आपकी थ्योरी बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है, उन्होंने बिल्कुल सबूत के साथ बताया। तो देखिए पहले वही लिखना है कि ये थ्योरी किसने दी थी, कहाँ से दी थी, कब दी थी। देखिए this theory was proposed by Hermann Sachse, आ, कुछ भी बोल देना। देखिए यहाँ पे देखिए कई बुक में सैके लिख रहा है, किसी में सैक्से लिख रहा है, किसी में कुछ लिख रहा है, तो मैं इसको सैके ही बोल रहा हूँ, प्रोनाउंस करने में ईजी हो रहा है मेरे लिए। तो it proposed by Hermann Sachse and Ernst Mohr in 1918, which explain the stability of higher cycloalkane like cyclohexane and heptane. आपने अगर वेयर्स की स्ट्रेन थ्योरी पढ़ी हो तो उसके अकॉर्डिंग जो सबसे स्टेबल कंपाउंड था वो साइक्लो, अ, पेंटेन था, साइक्लोपेंटेन, जिसमें 5 कार्बन होते थे। इवन कि वो 6 कार्बन वाले 7 कार्बन वाले से भी ज़्यादा स्टेबल था, है ना। लेकिन ये जो थ्योरी है, जो हायर जो हमारे Cycloalkane है लाइक साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेप्टेन, साइक्लोऑक्टेन, उनकी स्टेबिलिटी को ये बताता है कि वो ज़्यादा स्टेबल है, भाई वो हमारे साइक्लोपेंटेन से कम स्टेबल नहीं है। कैसे बताएगा वही हम पढ़ेंगे। तो थोड़ी सी अपने वेयर्स की स्ट्रेन थ्योरी को ही रिमाइंड करना होगा, बिकॉज उसी को ठीक करना है। तो वेयर्स के अकॉर्डिंग क्या था, देखिए all cycloalkanes was planar and have angle strain. उन्होंने दो चीज़ बोली कि सारे जो Cycloalkane है वो प्लेनर होते हैं, बोले तो एक ही सिंगल प्लेन में होते हैं। जैसे कि सपोज साइक्लोहेक्सेन है, ये यहाँ पे जो भी आपके हाइड्रोजन एटम्स हैं या जो भी एटम है, जो भी बॉन्ड है, वो सिंपल एक ही प्लेन में है, बोले तो उनकी टू डी स्ट्रक्चर है, टू डी है ना। एंड उनमें Angle strain भी होता है, या बोले तो जो का, जो ये बॉन्ड होते हैं उनमें थोड़ा खिंचाव भी होता है, ठीक है। तो ये बात थी आपकी किसकी, बेयर की। तो यही थ्योरी पुरानी चलती आ रही थी, लेकिन एक बीच में साइंटिस्ट आए जो कि 28 ईयर्स ओल्ड साइंटिस्ट थे, जिनका नाम है हरमन सैके, जो कि बर्लिन में एक असिस्टेंट थे, बोले तो प्रोफेसर ही थे। तो उन्होंने नोटिस किया कि उन्होंने बोला कि all large ring don't need to be strained because the rings are not planar. उन्होंने बोला कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो बड़ी रिंग है लाइक, अ, साइक्लोहेक्सेन हुआ, साइक्लोहेप्टेन हुआ, साइक्लोऑक्टेन हुआ, कि उनके बीच में स्ट्रेन हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। उन्होंने ये बोला वो वन प्लेन की जगह वो और भी तो प्लेन में हो सकती हैं, वो टू डी की जगह थ्री डी में भी हो सकती हैं, उनका ये मानना था, है ना। ये किसने बोला सबसे पहले, हरमन सैके ने। लेकिन वो अपनी बात को ना थोड़ा एक्सप्रेस नहीं कर पाए थे केमिकल टर्म्स में, मतलब वो क्लैरिफाई नहीं कर पाए थे, but he was unable to express their idea in chemical term. आप समझो ये थोड़ी हिस्ट्री से ही चल रही है। और उनके बाद देखिए 1918 में दूसरे साइंटिस्ट जो है अर्नस्ट मोहर, वो आए और उन्होंने उन्हीं के आइडिया को उठाया। जो सैके ने जो बात बोली थी उन्होंने उसी के आइडिया को उठाया और उसको क्लैरिफाई करने की कोशिश करी। बोले तो उन्होंने अप्लाई किया एक डेकलिन नाम के कंपाउंड पे। ये जो स्ट्रक्चर है ये डेकलिन कंपाउंड की है। तो यहाँ पे देखिए ये इसके सिस फॉर्म है। बोले तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन है ये आपको नजर आ रही है एक ही प्लेन में है, और ये जो ट्रांस जो फॉर्म है यहाँ पे हाइड्रोजन दूसरे प्लेन में है। तो उन्होंने ये सिद्ध करने की कोशिश करी कि जो, जो बॉन्ड्स होते हैं या जो भी हमारे एटम्स हैं वो एक प्लेन की जगह वो दूसरे प्लेन में भी हो सकते हैं, वो थ्री डी में भी हो सकते हैं। सो, आगे चल के जो उनकी यही जो पूरी थ्योरी थी, बोले तो at last it accepted that Sachse Mohr theory is correct, और लास्ट में एक्सेप्ट किया गया कि ये जो थ्योरी है वो करेक्ट है। अभी मैंने ये बिल्कुल नहीं बोला कि उन्होंने क्या चीज़ बोली, उन्होंने जस्ट यहाँ पे एज्यूम ही किया था सारी चीज़ें यहाँ पे भी। एंड अब बात करते हैं कि आखिर क्या बोला उन्होंने according to Sachse Mohr theory. ये आपको एक तरीके से हिस्ट्री समझ आ गई होगी कि कैसे यहाँ पे जाँच हुई या कैसे उन्होंने बताया। तो according to them cycloalkanes are not planar. उन्होंने पहली बात तो यही बोली कि भाई वो प्लेनर नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो सारे बॉन्ड एक ही प्लेन में हों। They assume they are in folded और पकड़ड कंडीशन। उन्होंने एज्यूम किया कि वो सिकुड़े होते हैं, वो फोल्डेड होते हैं, मतलब जो जैसे कि बड़ी स्ट्रक्चर है, इसके अलावा जो हेप्टेन सेवन मेंबर्ड है, सेवन कार्बन की है, ऑक्टेन जो आठ वाली है, तो ये जो है ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो एक ही प्लेन में हो, वो जो है सिकुड़े होते हैं, बोले तो फोल्डेड होती हैं। And that's why they become strain free, और उसी की वजह से उनमें स्ट्रेन नहीं होता है, उनके बीच में बिल्कुल भी खिंचाव नहीं होता है। एंड इसी की वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, theory of strain less ring. आपको मैं याद दिला दूं, क्वेश्चन एक बार ऐसे ही आया था कि give the theory of strain less ring, यानी write a note on theory of strain less ring, ये पूरा टेन मार्क्स में है। तो इसी वजह से यहाँ पे क्या है, बिल्कुल भी स्ट्रेन नहीं रहता है। जब स्ट्रेन नहीं रहेगा तो इसका मतलब क्या है, जो नॉर्मल टेट्राहेड्रल जो एंगल होता है, जो हम पढ़ते ही आए हैं बार बार, जो कि आइडियल है one zero nine point two eight minute, वो बिल्कुल नॉर्मल रहता है, वो बिल्कुल भी यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं होता। इसका मतलब क्या है, अगर इतना एंगल है तो वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, बिकॉज यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड ही होगा, है ना। तो mean higher cycloalkanes like cyclohexane is more stable than cyclopentane. Cyclopentane में तो Angle strain होता है, इन्होंने इन बात, इस बात को माना, लेकिन आगे वाले जो ये मतलब सिक्स मेंबर्ड वाले हैं, सेवन मेंबर्ड वाले में है, उसमें इन्होंने बोला कि यहाँ पे Angle strain नहीं होता, बल्कि उनकी जो स्ट्रक्चर है वो थ्री डी हो सकती है, है ना, हो सकती है, और उन्होंने माना। तो इसी वजह से ये जो हमारे साइक्लोएल्केन में जो साइक्लोहेक्सेन वगैरह है वो ज़्यादा स्टेबल है किससे, साइक्लोपेंटेन से। बोले तो सिक्स मेंबर्ड वाला ज़्यादा स्टेबल है फाइव मेंबर्ड कार्बन से। ये सिंपल सा इनका क्या था, मॉडिफिकेशन आप बोल सकते हैं, या बोले तो Sachse mohr theory बोल सकते हैं।
इन्होंने बोला कि ये जो हमारे कंपाउंड होते हैं वो दो फॉर्म में होते हैं। Cycloalkanes are available in two form, जो कि जो कि दोनों नॉन प्लेनर फॉर्म होते हैं, एक है चेयर फॉर्म, एक है बोट फॉर्म। चेयर फॉर्म कहने का मतलब है जो चेयर की जैसे यहाँ पे नजर आते हैं, देखिए ये वही आपका साइक्लोहेक्सेन, देखिए वन टू थ्री तीन कार्बन, वन टू थ्री तीन कार्बन, पूरे छह कार्बन है। और यहाँ पे ये इस तरीके से ये थ्री डी प्लेन में है, आप थ्री डी स्ट्रक्चर है इनकी, आप देखोगे यहाँ पे मैंने आपको अभी आगे दिखाऊंगा। और यहाँ पे ये आपकी बोट फॉर्म है जो बोट की तरह ये नजर आ रही है। एक चीज़ यहाँ पे देखिए मैंने दिखा रखी है एक्सियल हाइड्रोजन, जो कि मैंने देखिए यहाँ पे रेड कलर में दिखा रखे हैं, कुछ हाइड्रोजन कुछ ब्लैक कलर में दिखा रखे हैं। रेड कलर में जो है वो हमारे एक्सियल हाइड्रोजन है। एक्सियल कहने का मतलब है वो वर्टिकली लगे होते हैं, या तो वो इस तरीके से ऊपर होंगे या नीचे होंगे, वो दाएं बाएं नहीं हो सकते, उनको हम बोलते हैं एक्सियल हाइड्रोजन, जो कि केवल यहाँ पे रेड कलर से नजर आ रहे हैं। एक है हमारे इक्वेटोरियल, इक्वेटोरियल हाइड्रोजन, जिसको आप हॉरिजॉन्टल हाइड्रोजन भी बोल सकते हैं, वो इस तरीके से लेफ्ट या फिर राइट दिशा में लगे होंगे। बोले तो इन दोनों के प्लेन चेंज हो जाते हैं, ये एक अलग प्लेन में है, ये एक अलग प्लेन में है, तो that's why they are not planar, ठीक है, उनका यही तो कहना था वो प्लेनर नहीं होते हैं। तो यहाँ पे जो चेयर फॉर्म जो होती है वो ज़्यादा स्टेबल उन्होंने बताई, एंड बोट फॉर्म जो है वो कम स्टेबल बताई। चेयर फॉर्म को आप एग्जांपल ऐसे याद कर सकते हैं कि हमारी जो चेयर होती है वो एक ही जगह पर तो रहती है, हम बैठ जाते हैं तो वो ज़्यादा स्टेबल होती है, बट जो बोट जो होती है, नाव जो होती है वो पानी के ऊपर तैरती है और वो तैरती रहती है, हिलती डुलती रहती है, मतलब वो कम स्टेबल है। आप इस तरीके से एग्जाम्पल से याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इनकी स्ट्रक्चर बना सकते हैं। और यहाँ पे फाइनली आपका जो Syllabus है, बोले तो Sachse mohr theory, ये आपकी कंप्लीट हुई। आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। Sachse मोहर का अगर हम सिंपल एक वर्ड में बोले तो उनका मानना ये था कि हमारे जो Cycloalkane जो होते हैं वो स्ट्रेन फ्री होते हैं, बिकॉज उनमें एक प्लेन की जगह कई प्लेन में भी एटम उनके हो सकते हैं, बॉन्ड हो सकते हैं। तो ये जो है हमारा Syllabus POC कवर हो चुका है। आ, काफ़ी खुशी सी हो रही है। एंड जो नेक्स्ट जो हम सब्जेक्ट है उसको भी जल्दी से हम कवर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट उन्हीं वीडियोज़ में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.